कि भरा नहीं जो भावों से पहती जिसमें रसधार नहीं यह हिर्दय नहीं है पत्तर है जिसका देश के प्रति प्याद कि मैं रार नहीं ठानूंगा मैं हार नहीं मानूंगा अटल जी वह व्यक्तित्व हैं जुन्होंने एक भगी रत प्रयास कर इस धारा को एक रास्ते पर मोड़ा देश के तीन तीन बार रह चुके पुर्व प्रधान मंत्री अटल बिहारी बाजपेई जी का आज जयनती है और समाज के कुछ बुद्धी जिवी लोग है जो आज यहां एकमा प्रखंट के नचाप में उनके मुर्ती पर मल्यारपन कर रहे हैं फूल माला से उनको स्रधां पर रहे हैं यहां पर कुछ लोग उपस्थित हैं उन लोगों से हम कुछ बातचीत करते हैं तो इस देश को क्या करते हैं करना है इन दिनों दो गुभूतियों की रूप में इस देश को एक बड़ी संपति मिली है अचार अटल जी तसामोदी में दोनों मनुस्ता क्याल से मानवता क्याल से महान हैं अटल जी सर्व मन नेता हैं अटल जी पर विरोधी लोग ही विश्वास करते हैं आज हम उनके इस परयास का फल देख रहे हैं हर छेतर में हम अटल जी को याद करते हैं कि अटल जी के परयास से हम इसको हम क्या कहें ज्यान कहें धर्म कहें बुद्धी कहें भारतियता कहें हर छेतर में हम अटल जी का यह परयास सफल होते देख रहे हैं हम उनके चरणों में बार बार अपना नमन करते हैं, उनका यह प्रयास सफल होगा, हमें विश्वास हैं. कि जला अस्तियां बारी बारी छिटकाई जिन चिनगारी जो चढगे पुन्य बेदी पर लिये बिना गरदन का बोल कलम आजून की जय बोल, कलम आजून की जय बोल. यह पक्ति भारतिय राष्ट कभी दिनकर जी कहें, दिनकर जी बता गए हैं कि हमारी संस्किर्ती के लिए उन्होंने जो देश के साथ अपना बलिदान दिया है, देश को जो शिक्षा का आधार दिया है, बीये चिव उसका सक्षात उदाहरण है. अटल जी बहारी बाजपेई के सरीखे इने गुने चोन लगा हैं, ऐसे नेता के पड़ती अपना और अपनी समीती की योर से साधर सप्रेम संबेदना प्रिगर्ट करते हुए सरधान जली अर्टित करता हूँ. मदन महन मालविया इस छित्र में जब अपने कदम पर कदम बढ़ाते जा रहे थे और विस बिद्धाले की अस्ताफना के लिए एक बैठे की बुलाई थी, मदन महन मालविया पर एक बैक्ति ने आरोप लगा दिया, कि आप बनारा से हिंदू बिस बिद्धाले बनाने जा रहे हैं आपके मन में तुख भी दवाव रहता है हिंदु मुस्लम का बगल में मौलाना बैठे हुए थे मदन्मौहन मालविया ने उस बात व्यक्ति के बात का खंडन करने के जबाब में तुरतुस मौलवी से कहा कि मौलाना साहब एलएस पानी दिजिये पानी दिया और मौल मोहन मालविया ने उस पानी पी करके उसके पानी को पी करके यह साबित करने का काम किया कि हम भारत के लोग भारत की संस्किर्ती में पलते हैं और भारत की संस्किर्ती कहीं भी दभाव नहीं दिखाती है यह है मदन मोहन मालविया का चरितरी जिसकी आज हम जैंती मानाने जा र मैं भी सरदा सुमन का दो पुष्प अर्पित करते हुए यहां इस विद्याले में देश के दो कर्ण धारों का आज जैनती समारो हम मना रहे हैं हम सेवा निब्रित करमचारी कल्यान समीती के लोग बें इस विद्याले के परती अपना अभार परगट करते हैं जहां जिसके सानिध्य में आज हमें यह मौका प्रदान हुआ है अटल जी का व्यक्तित्व सारे लोगों ने उनके व्यक्तित्व को आपके समक्ष रख चुका है अटल जी का बहुत आयामे व्यक्तित्व था अब उनका एक मैं दो लाइन ही कहूंगा कि मैं रार नहीं ठानूंगा मैं हार नहीं मानूंगा या कविता उनकी परसीद कविता है वो कभी समराट भी थे कविता उनके रगरग में थी और आपने भासनों में जब वो परधान मंत्री बने थे तो लोगों ने जब उनकी सत्ता गई तो पूछा कि आप तो सत्ता में थे तब भी पूछा गया कि आप तो आज सत्ता में है आप सत्ता में नहीं थे तो चिलाते थे कि राम जन्भुमी बनाएंगे उन्होंने उतर दिया था कि जिस दिन हमारी बहुमत की सरकार बनेगी उसी दिन राम जन्भुमी बनना सुरू हो जाएगा और उनकी यह भविश्वाणी चैड़तार्थ हुई आज अटल जी भी आज होता है कि दो बच्चे एक बच्चे तीन बच्चे तीन बच्चों का नारा दिया जाता था दो बच्चों का नारा दिया भी एक बच्चे का नारा दिया जा अटल जी भी अपने भाई साइद मुझे पूरा याद नहीं है लेकिन साथ बहाई थे और बच्चों पर फूल स्टॉप लग जाता तो आज ऐसे महान विभूतियों का जन्म होता कि नहीं होता यह सोचने वाली बात है। वो कांग्रेस विचारधारा के थे अटल बिहारी बाजपेजी जन संगी विचारधारा के थे। दोनों में बहुत अंतर है। लेकिन कांग्रेस विचारधारा में रहते हुए भी देश के प्रिये थे। इतना कहकर मैं आज इन दोनों व्यक्तित्वों को दोनों आधर्णियों महामानों को विभूतियों को। मैं परमेश्वर सिंग समीति का एक सदस्य हूँ और यह समीति तीसों साल में चल रही है। और यह समीति एक पूर्ण रूपेन अध्यात्मिक समीति है और यह धर्म नीरपेक्ठ समीति है। इसमें सभी जातियों का समावेश है और हम अध्यात्मिक समीति यह है। मैं इसलिग के साथ आप लोगों को भी बहुत बहुत धन्यबाद देते हुए। अभी आप सुन रहे थे सेवानी बृत कल्यान समीति के कुछ समाज के बुद्धिजिवी लोग हैं कुछ बुजुर्ग लोग हैं जो इस समीती में वही सदश्य बन सकते हैं जो पचपन के उपर जिनका उम्र हो गया है वही इस अध्यात्म से जुड़ सकते हैं तो अभी आप इन लोगों को सुन रहे थे जो अटल बिहारी बाजपई और मदन मोहन मालवी के बारे में बता रह है थे छपरा से डी अंडे न्यूज के लिए में रंचनी सांडिल यह जुरो दिख्षांस से करो फरी खुद को स्ट्रेस से गूगल प्ले स्टोर से दिख्षांस अब डाउनलोड कर अपने स्टडी को बनाव आसान और मज़िदा दिख्षांस देता है टॉपिक वाइस वी